नमस्कार दोस्तों, Tayari Success ke के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम लोग जनवरी से लेकर अभी तक जितने भी नए नियुक्ति हुए हैं, जितने भी नए Appointment हुए हैं, सब के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो दोस्तों ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिए। तो आपको जितने भी नए नियुक्तियाँ हुई है इस सबसे क्वेश्चन पूछता है, तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताया कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में इस बेल आइकन भी दबाएँ ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों इस इन पर, इस टॉपिक से दोस्तों आपको एक से दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे, तो इसीलिए आप वीडियो को ध्यान से देखिए। हो सकता है दोस्तों आप एक कॉपी सामने रख के बैठिए ताकि आप जित-, जितने भी हम क्वेश्चन आपको बताया वो सब आप एक कॉपी में नोट कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय के बाद आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो का दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं। तो दोस्तों हॉकी इंडिया जो है इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों हो जाएगा इसका answer option number C Gyanendra Ningomba. ये ज्ञानेंद्र निकोबम ही बने हैं दोस्तों हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष। ये दोस्तों सारे जितने भी Appointment हुए हैं इस सारे लेटेस्ट है, ठीक है। ये जनवरी से लेकर अभी तक जितने भी है सब के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। नेक्स्ट है कि कौन व्यक्ति हाल ही में इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन, जिसको आईपीयू बोलते हैं, कि उसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों बने हैं ऑप्शन नंबर डी डिओर्ट पेजोको, ठीक है। डिओर्ट पेजोको बने हैं इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का नया अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन न्यूजीलैंड में भारतीय मूल की पहली मंत्री बनी है? तो दोस्तों ये भारतीय मूल की है इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों न्यूजीलैंड मंत्रिमंडल का गठन किया गया, उस मंत्रिमंडल में भारतीय मूल की भी एक को जगह मिली है, तो उसका क्या नाम है? तो दोस्तों उसका नाम है option number D Priyanka Radhakrishnan. Priyanka Radhakrishnan ही है जो कि न्यूजीलैंड के मंत्रिमंडल में मंत्री बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति सेशल्स के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो दोस्तों सेशल्स के नए राष्ट्रपति कौन है जो कि भारतीय मूल की है? तो हो जाएगा option number C Wavel Ramkalawan, ठीक है। यही है भा-, भारतीय मूल के जो कि सेशल्स के नए राष्ट्रपति बने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बने हैं? तो दोस्तों इंडियन बैंक के नए एसोसिएशन कौन बने हैं? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजकिरण राय। ठीक है, ये बने हैं दोस्तों 2020 से लेकर 2021 के लिए, एक साल के लिए बने हैं इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन? राजकिरण राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो दोस्तों जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो हो जाएगा option number B Bisher Al Khasawneh. ठीक है, यही बने हैं जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं? तो दोस्तों आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर कौन बने हैं? तो हो जाएगा option number B M Rajeshwar Rao. ठीक है, वही बने हैं आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे भारतीय स्टेट बैंक के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये स्टेट बैंक के चेयरमैन नया नियुक्त किया गया है, क्या नाम है उसका? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी और सॉरी दोस्तों option number D Dinesh Khara. Dinesh Khara ji को ही भारतीय स्टेट बैंक के नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों आपको बताना होगा कि ये जो भारतीय स्टेट बैंक है इसका इस्टेब्लिश कब किया गया था, तो आप कमेंट में मेंशन करें कब इस्टेब्लिश किया गया था भारतीय स्टेट बैंक को। नेक्स्ट है कि हाल ही में किसे भारतीय स्टेट बैंक, सॉरी दोस्तों ये रिपीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे कंबोडिया में भारत के अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों कंबोडिया में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो हो जाएगा दोस्तों option number D Devyani Khobragade को ही कंबोडिया का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है भारत की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय फिल्म एंड टेलीविजन संस्थान एफटीआईआई सोसाइटी के नए अध्यक्ष बने हैं? तो दोस्तों इसका नया अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा परेश रावल जी ही बने हैं एफटीआईआई का नया अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए सल, नए सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो हो जाएगा option number C Sunil Shetty ji को। ठीक है, और दोस्तों ये हीरो वाला सुनील शेट्टी नहीं है, आप वो भी याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में telecom regulatory authority of India के नए चेयरमैन बने हैं, जिसको दोस्तों ट्राई बोलते हैं, टी आर ए आई। इसका नया चेयरमैन दोस्तों किसे नियुक्त किया गया है? तो हो जाएगा option number D, P D Vaghela ji को ही ट्राई का नया अध्यक्ष बनाया गया है। तो ट्राई के फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Telecom regulatory authority of India. ठीक है, अक्सर ये ट्राई का फुल फॉर्म भी पूछता है, तो आप ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन, जिसको एन टी आर ओ बोलते हैं दोस्तों, उसका नया अध्यक्ष बना गया है। तो एन टी आर ओ का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो option number C Anil Dhamana ji को ही बनाया गया है दोस्तों राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन का नया अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो दोस्तों जापान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों हो जाएगा option number C Yoshihide Suga ji ही बने हैं जापान के नए प्रधानमंत्री। तो दोस्तों इससे पहले कौन था? तो इससे पहले कौन था दोस्तों आप कमेंट में मेंशन करेंगे, ठीक है। और जापान की कैपिटल कहाँ है यह भी कमेंट में मेंशन करेंगे दोस्तों। आपके हर एक कमेंट की हम लोग रिप्लाई करेंगे। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में अखिल भारतीय टेनिस संघ, जिसको ए I T A बोलते हैं, इसका नया अध्यक्ष अपॉइंट किए गए हैं? तो दोस्तों ये अखिल भारतीय टेनिस संघ के नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो दोस्तों option number B Anil Jain. ये अनिल जैन जी को ही दोस्तों अखिल भारतीय टेनिस संघ के नए अध्यक्ष अपॉइंट किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में एफ ए डी ए वाडा के पैंतीसवें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो दोस्तों वाडा के नया अध्यक्ष जिस इसका क्रम भी याद रखेंगे दोस्तों, पैंतीसवें नंबर है, किसे नियुक्त किया गया है? तो option number C Vikesh Gulati ji को ही वाडा का नया अध्यक्ष अपॉइंट किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में साउथ इंडियन बैंक के नए एमडी एंड सीईओ बने हैं? तो दोस्तों साउथ इंडियन बैंक के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो दोस्तों हो जाएगा option number D Murali Radhakrishnan ही बने हैं साउथ इंडियन बैंक के नए एमडी और सीईओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में लेबनान के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो दोस्तों लेबनान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं?
तो दोस्तों option number A Mohammad Arif. Mohammad Arif ही बने हैं दोस्तों लेबनान के नए प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों ये है नेक्स्ट क्वेश्चन और आप आज के आखिरी क्वेश्चन। आप अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाएं ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों आज का आखिरी क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? तो दोस्तों भारत के नए चुनाव आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो option number D Rajiv Kumar ji को ही भारत के नए चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। तो दोस्तों मिलते हैं जल्द नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।